क्लास फाइव आज की स्टोरी है the wooden bowl. बच्चों, वुडन यानी लकड़ी का बना हुआ और बोल यानी कटोरा, बी ओ डब्ल्यू एल। तो इस स्टोरी में एक बूढ़ा व्यक्ति है या ओल्ड मैन जो कि अपने फैमिली के साथ रहने आते हैं और उनके साथ क्या-क्या होती है ये हम इस स्टोरी में जानेंगे। इसके पहले हम इस पिंक क्लाउड में जो बातें लिखी हैं उसे पढ़ लेते हैं। Do you love and respect your elders? क्या आप अपने एल्डर्स या बड़े जनों को लव, प्यार और रेस्पेक्ट यानी आदर या सम्मान करते हैं? आप बिल्कुल करते होंगे क्योंकि आप सब अच्छे बच्चे हैं। Do you enjoy your grandparents presence at home? क्या आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स यानी कि दादा दादी का या नाना नानी का घर पे रहना, प्रेजेंस यानी उनकी मौजूदगी पसंद करते हैं और आप आनंद महसूस करते हैं? तो चलो हम ऐसी एक स्टोरी पढ़ते हैं। रीड द स्टोरी, कहानी को पढ़ो। To know about family values. हम एक फैमिली में या परिवार में जब रहते हैं तो कुछ ऐसे वैल्यूज़ हैं या कुछ बातें हैं जो हमें हमेशा याद रखनी चाहिए। क्या वो सीख हमें ये कहानी देगी? हम इस कहानी में पढ़कर जानेंगे। An old man lived in a village. एक ओल्ड मैन या बूढ़ा व्यक्ति विलेज या गांव में रहते थे। When he became weak, जब वो वीक हो गए, वीक यानी कमज़ोर, he went to live with his son, daughter in law and a four year old grandson. तो जब ये ओल्ड मैन वीक हो गए तो वो अपने सन यानी बेटे, डॉटर इन लॉ यानी बहू और फोर ईयर ओल्ड चार वर्ष के ग्रैंडसन या पोता के साथ रहने गए। The old man's hands shook. ये बूढ़े व्यक्ति के जो हाथ थे वो हिलते थे। His eyesight was blurred. और उनकी जो नज़रें थी वो ब्लर्ड हो गई थी, उन्हें सब कुछ ब्लर या धुंधला दिखता था क्योंकि उनकी आईसाइट या नज़र कमज़ोर हो गई थी। हम जब बूढ़े होते हैं तो ये सब परेशानियां आम हैं। His steps also faltered. और उनके जो कदम है वो लड़खड़ा जाते थे। The family ate their dinner together at night. पूरा परिवार एक साथ डिनर करता था, एट यानी खाते थे रात में। अब आपका पहला क्वेश्चन है आज के लिए, with whom did the old man go to live with? यानी कि ओल्ड मैन किन के साथ रहने के लिए गए?
अब आगे बढ़ते हैं। When the old man sat at the dining table, जब वो बूढ़ा व्यक्ति भोजन के मेज पर बैठा, his hands shook, उनके हाथ हिलने लगी। He could not see the food properly, वह अपने फूड या भोजन को ठीक से प्रॉपरली नहीं देख सके। The peas rolled off his spoon, मटर के दाने उनके स्पून से रोल ऑफ नीचे गिरते थे, ऑन टू द फ्लोर, जमीन पर या फर्श पे। When he held the glass of milk, और जब भी वो दूध पीने के लिए ग्लास पकड़ते थे, it often fell on the table cloth, वो दूध छलक कर उनके टेबल पर बिछे हुए कपड़े पे गिर जाता था। अब इन सारी चीज़ों को देख कर ना उसके बेटे और बहू दोनों चिढ़ जाते हैं, जो बात आगे लिखी है। The son and the daughter in law became irritated. तो यहाँ आपका सेकेंड सवाल है, who became irritated with the old man? बूढ़े व्यक्ति से किन्हें चिढ़ होने लगी? आपको उन दो व्यक्तियों का नाम इंग्लिश में लिखना है। The son and the daughter in law became irritated with the mess. तो जो भी उनके खाने पीने की चीज़ें गिरती थी, उससे जो भी आसपास गंदगी फैलती थी, मेस होता था, उससे वो काफ़ी इरिटेट या चिढ़ते थे। We must do something about father, said the daughter in law. हमें अपने पिता के बारे में कुछ करना चाहिए। डू समथिंग यानी कुछ करना चाहिए। किसने कहा? बहू ने। I have had enough of his spilled milk, noisy eating and food on the floor. कि हमने उनका दूध का गिरना, छलकना और जोर जोर से चबर चबर करके खाना, नॉइजी यानी आवाज़ करते हुए और खाना गिराना, ये अब मुझसे देखा नहीं जा रहा है। तो दोनों ने क्या किया? So the husband and wife set a small table in the corner. दोनों पति और पत्नी ने एक छोटा सा टेबल कॉर्नर में, कोने में लगा दिया अपने पिता के लिए। अब तुम्हें बताना है तीसरा सवाल कि क्या हस्बैंड और वाइफ ने जो किया वो सही किया या गलत किया? Did they do the right thing और द रॉन्ग थिंग? ये आपको लिखना है सोच। The old man ate alone there. वो बूढ़ा व्यक्ति अकेले उस कॉर्नर में टेबल पर बैठकर खाता था।
As the old man had broken a dish or two, चूँकि उस बूढ़े व्यक्ति ने खाने के क्रम में क्योंकि उसके हाथ हिलते थे तो एक दो डिश या कांच की तश्तरी भी तोड़ दी थी गलती से। His food was served in a wooden bowl. अब उसके बहू उसे खाना एक लकड़ी के कटोरे में देने लगे। हमने पढ़ा ना कहानी का नाम wooden bowl. The old man always had tears in his eyes. उसकी आँखों में हमेशा टीयर्स होते थे, आँसू होते थे। एज ही एट अलोन, वो जब अकेले खाता उसके आँखों में आँसू होते। Still the couple had only harsh words for him. लेकिन ये जो मियाँ बीबी थे, पति पत्नी का जोड़ा था, हमेशा उनके लिए कठोर वर्ड्स, हार्श वर्ड्स का ही इस्तेमाल करते थे। When he dropped a fork, जब कभी उनके हाथ से एक फोर्क या कांटा चम्मच गिर जाए, और स्पिल्ड फूड, खाना कहीं गिर जाए। अब ये सारी चीजें कौन देख रहा था? उनका पोता, the grandson. The grandson watched it all in silence. अब आगे क्या हुआ सुनो। वन इवनिंग बिफोर डिनर, एक शाम रात के भोजन के पहले, the parents noticed their son playing with wood scraps on the floor. माता पिता ने क्या देखा कि उनका जो बेटा है ना, उनका ध्यान गया, नोटिस किया कि वो लकड़ी के छोटे छोटे कतरन से खेल रहा है। The father asked the child sweetly, उसने प्यार से पूछा, व्हाट आर यू मेकिंग, क्या बना रहे हो? द चाइल्ड रिप्लाइड स्वीटली, उसने जवाब दिया, ओह I am making a little bowl for you, मैं आपके लिए छोटा सा बोल या कटोरा बना रहा हूँ, एंड मम्मा, माँ के लिए, to eat your food from when I grow up, कि जब मैं ग्रो अप हो जाऊँगा, बड़ा हो जाऊँगा पापा मम्मी, तो इस बोल से कौन खाएँगे? आप और mummy. The child smiled and went back to work. वो मुस्कुराया इतनी बात कहकर और वापस काम पर चला गया। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन है, what was the child making, बच्चा क्या बना रहा था? आपके इसका जवाब लिखना है। अब इसके बाद सुनकर द पेरेंट्स वर स्पीचलेस, उनकी बोलती बंद हो गई, एंड अशीम्ड। क्यों उन, वो अशीम्ड थे, क्यों उन्हें शर्मिंदगी महसूस हुई? क्योंकि वो अपने पिता के साथ वही चीजें कर रहे थे। Tears started rolling down their cheeks.
उनके गाल से आँसू नीचे बहने लगे। Though no words were spoken यद्यपि कुछ शब्द नहीं बोले गए both knew what was what must be done दोनों को मालूम था कि करना क्या है। उन्हें पश्चाताप हो रहा था। That evening the son took his father's hand बेटे ने अपने बूढ़े पिता का हाथ पकड़ा and gently led him back to the family table और उसे वापस टेबल में लाए। For the rest of his life अपनी पूरी जीवन the old man ate every meal with the family और उसके बाद से हर दिन वो बूढ़ा व्यक्ति अपने परिवार के साथ ही बैठकर भोजन या मील टेबल पर खाने लगे। And for some reasons reasons यानी कारण, किन्हीं कारणों से नाइदर द सन ना ही उनका बेटा nor the daughter in law ना ही उनकी बहू seemed to care any longer मानो उन्हें अब कोई केयर या फ़र्क नहीं पड़ता था जब वो कोई फोर्क गिराते थे मिल्क स्पिल करते थे, दूध गिराते थे, या टेबल क्लॉथ स्पॉइल्ड होता था या नष्ट होता था। ऐसा क्यों है बच्चों? क्योंकि द पेरेंट्स हैड रियलाइज्ड माता पिता को रियलाइज़ या आभास हो गया था दैट देयर एक्शन कि उनका जो काम है वुड हैव एन इम्पैक्ट ये इम्पैक्ट या असर डालेगा उनके स्मॉल सन पर, उनके बेटा पे। Children imitate what their parents do बच्चे नकल करते हैं अपने माता पिता की। तो हमें इस कहानी से क्या सीख मिलती है? वो आपका अंतिम सवाल है और आपको कॉपी में लिखना है कि what is the moral of the story कहानी का सीख क्या है? आप लिखोगे we reap what we sow reap यानी बोना। हम जो बोएँगे, वही हम फ़सल काटेंगे। अगर अच्छा सिखाओगे तो अच्छी चीज़ें मिलेंगी और किसी को बुरा सिखाओगे तो बुरी चीज़ें मिलेंगी। तो ये हो गया कहानी का सीख we reap what we sow तो इस कहानी के सारे प्रश्न उत्तर आप लोग अपने कॉपी में लिख लेंगे।